हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil Teacher में। आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास वीडियो होने वाली है यदि आप KVS PRT परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिटेल में डिस्कस करूंगी कि KVS PRT में जो हमसे पैडागॉजी पूछी जाती है 20 अंक की, इसमें आप कैसे अपने स्कोर को मैक्सिमम बढ़ा सकते हैं और इसके अलावा आप लोग अपने नोट्स कहाँ से तैयार कर सकते हैं और किस तरीके से इन टॉपिक को कवर कर सकते हैं ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे गलत ना जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करें। सबसे पहले तो अगर हम देखें kvs के अंदर PRT के अंदर जो हमें पैडागॉजी का सिलेबस है ये हमें फिक्स यहाँ पे दे रखा है। तो देखिए ना इससे ज़्यादा ना इससे कम, आपको ये चीज़ें अच्छी तरीके से तैयार करनी है ताकि आप यहाँ पे एक एक क्वेश्चन को यहाँ पे सही कर सकें। और जो हमें चार अलग अलग यूनिट दे रखी है वो कुछ इस हिसाब से। पहले यूनिट में हम लोगों को चाइल्डहुड एंड डेवलपमेंट के बारे में पढ़ना है, इससे रिलेटेड सारी चीज़ें पढ़नी है। डेवलपमेंट क्या है, ग्रोथ और डेवलपमेंट में डिफरेंस क्या है, साथ ही साथ कौन-कौन से सिद्धांत है, प्रिंसिपल्स क्या है, किस-किस तरीके के डेवलपमेंट होते हैं। देखिए जो इन एंड आउट पूरा सिलेबस बनता है, आपको सारी चीज़ें यहाँ पे कवर करनी है। अगर आप देखिए यहाँ पे जैसे कि हमें पता है अभी आप ctet की परीक्षा क्लियर करके आप kvs की तैयारी कर रहे होंगे तो आपने ये यहाँ पे ctet में भी पढ़ा होगा, चाहे आपने पेपर 1 दिया हो चाहे आपने पेपर 2। इसके अलावा जो अगला हम लोगों को यूनिट दे रखा है वो दे रखा है एजुकेशन एंड करिकुलम। देखिए इससे रिलेटेड भी आपके 2 से 3 क्वेश्चन यहाँ पे प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए हैं। अगर आप 2018 का पेपर देखेंगे तभी भी आपको वहाँ पे भी मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ हमें यहाँ पे मेथड्स वगैरह पढ़ने होते हैं, साथ ही साथ डाइवर्सिटी, जेंडर और इंक्लूसिव एजुकेशन। अब देखिए टॉपिक तो यहाँ पे आपको 4 मिलेंगे बट इसके अंदर काफ़ी सारा एरिया यहाँ पे कवर हो जाता है और जो डिटेल सिलेबस है आप लोगों को यहाँ पे स्क्रीन में दिख रहा होगा, मैंने आप लोगों के लिए शो कर दिया है। अब देखिए हम इन टॉपिक को कहाँ से और कैसे तैयार करें इसको जरा डिस्कस करते हैं। अब देखिए अगर आप बुक और रिसोर्सेज की बात करें तो आपको यहाँ पे 100 बुक मार्केट में अवेलेबल मिलेंगी, बट उनमें से कौन सी ऐसी बुक है जिनमें आप सबसे ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं। तो देखिए अगर मैं इन टॉपिक की बात करूँ तो आपको एक ही बुक में सारे के सारे टॉपिक मिले ये ज़रूरी नहीं है, और अगर सारे टॉपिक मिल भी जाते हैं तो सारे क्वेश्चन और सारा कंटेंट वहाँ से कवर हो अच्छे तरीके से ये भी ज़रूरी नहीं है। अगर आप यहाँ पे NIOS की बुक फॉलो करते हैं, अब देखिए आप कहेंगे कि NIOS की बुक से नोट्स बनाना डिफिकल्ट है, तो आपको सारा बनाना भी नहीं है। NIOS की बुक में अगर आपको पता होगा तो 506 करके एक कोर्स आता है, 506 करके जो आपका कोर्स है ये आपको नेट में इजीली अवेलेबल होगा। आप NIOS notes for PRT करके भी डालेंगे तो आपको पूरी PDF के साथ मिल जाएगा, इंग्लिश में भी हिंदी में भी, जिस भी भाषा में आपको सही लगता है इसको पढ़ना है। NIOS का जो 506 करके आपका कोर्स है इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो जो आपका ब्लॉक 1 है, ब्लॉक वन यहाँ पे हम लोगों को चाइल्डहुड एंड डेवलपमेंट से रिलेटेड है और अगर आप इस ब्लॉक को खोल के देखेंगे तो प्रॉपर नोट्स के फॉर्म में हमें दे रखा है। सबसे पहले ग्रोथ और डेवलपमेंट में क्या डिफरेंस है ये बता रखा है, फिर सिद्धांत क्या है, प्रिंसिपल्स क्या है ये बता रखा है। इसके साथ साथ आपको स्टेजेस बता रखी है, यानी कि डिटेल में बता रखा है। इसके साथ साथ अगर आप इस ब्लॉक में दो यूनिट दे रखी है, एक तो हो गई चाइल्ड डेवलपमेंट की और दूसरी हमें दे रखी है हेरिडिटी की। ये दोनों टॉपिक आप कहीं और से नहीं, आप यहाँ से तैयार कीजिए ब्लॉक 506 में। ये जो यूनिट 506 में ब्लॉक नंबर वन है। साथ ही साथ अगर आप इसका ब्लॉक थ्री खोल के देखेंगे, आप जब एक बार नेट में सर्च करेंगे तो आपको ये सारे टॉपिक मिल जाएंगे। इसमें जो ब्लॉक थ्री दे रखा है उसमें हमें इंक्लूसिव एजुकेशन के बारे में बता रखा है। इंक्लूसिव एजुकेशन का कोई क्वेश्चन यहाँ से आपका स्किप नहीं होगा अगर आप इस चीज़ को यहाँ पर से प्रिपेयर करते हैं। तो देखिए कहने का मतलब क्या है, आप अपने रिसोर्सेज को स्पेसिफिक कीजिए कि आपको कौन सी चीज़ कहाँ से पढ़नी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप ये 506 करके आपका कोर्स खोलें तो इसमें आपको दो अलग-अलग ब्लॉक हैं जिसमें आपके दो मेजर पोर्शन, एक तो ये वाला पोर्शन हो गया, एक इंक्लूसिव एजुकेशन हो गया, और साथ ही साथ इसमें हमें ब्लॉक फोर जो अगर आप खोलेंगे इसी का ही कोर्स आपका 506 बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका ब्लॉक वन हमें चाइल्ड डेवलपमेंट और हेरिडिटी के बारे में बताता है, ब्लॉक थ्री जो है इंक्लूसिव एजुकेशन के बारे में, ब्लॉक फोर जो है ये हमें जेंडर के बारे में बताता है। तो देखिए जेंडर के बारे में भी आपका यहीं से तैयार हो जाएगा। तो देखिए काफ़ी सारा एरिया एक ही जगह से तैयार हुआ। इसके अलावा अगर हम एक और ब्लॉक की बात करें जो कि है ब्लॉक पाँच, कोर्स पाँच सौ दो, कोर्स 502 आपको वहीं पे मिलेगा, उन्हीं पीडीएफ्स में मिलेगा। उसमें अगर आप पहला ब्लॉक देखते हैं तो उसमें लर्निंग एंड टीचिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है जो कि कॉन्सेप्ट हैं जो कि आपको दूसरे इस यूनिट में काम आएंगे। कहने का मतलब ये है कि आप अपने नोट्स को अगर एन आई ओ एस के नोट्स से अगर आप यहाँ पे प्रिपेयर करते हैं एक बारी में, तो आपकी यहाँ पे kvs की पैडागॉजी के साथ साथ DSSSB की पैडागॉजी भी यहाँ पे तैयार हो जाएगी। और आपको सब कुछ नहीं करना, आपको अपने सिलेबस को फॉलो करना है और सिलेबस में जो चीज़ें हैं आपको स्ट्रिक्टली वहाँ से इन चीज़ों को तैयार करना है। देखिए इस तरीके से एन आई ओ एस के नोट्स में से जो आपकी स्पेसिफिक कोर्स है आप उनको तैयारी कीजिए, आपको हर कोर्स का हर ब्लॉक आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ अगर मैं आपसे कहूँ आप प्रैक्टिस क्वेश्चन कहाँ से लगाएंगे, तो देखिए केवी के पेपर जो है बहुत कम हुए हैं, 2018 के बाद कोई पेपर ही नहीं हुआ, तो आपको ज़्यादा पेपर नहीं मिलेंगे। तो आप क्या कर सकते हैं, ctet के जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं आप उन्हें लगा सकते हैं। ctet का भी अभी जो ऑनलाइन मोड पे पेपर हुआ था उसमें काफ़ी सारे सेट आपके पूछे गए थे। पेपर वन का भी पेपर आप लगाइए पैडागॉजी सेक्शन का, पेपर टू का भी आप लगाइए, तो आपकी एक अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। प्लस अभी जो DSSSB के 2021 में पेपर हुए हैं, आप उनको भी यहाँ पे एक बार सॉल्व करके देख सकते हैं कि आप कितने लेवल तक पहुँचे हैं। साथ ही साथ आप मॉक टेस्ट सॉल्व करेंगे तो आपके ये जो KVS PRT में हमसे पैडागॉजी पूछी जाती है, इसमें आपका एक मार्क्स भी यहाँ पे नहीं छूटेगा। तो इस तरीके से आपको अपने नोट्स को तैयार करना है। अभी आपके पास टाइम है, अभी नोटिफिकेशन भी नहीं आया है, अभी नोटिफिकेशन आने में लगभग आपका एक महीना जितना लग जाएगा। अगर इससे पहले आ जाता है ये तो बहुत अच्छी बात है, पर अगर नोटिफिकेशन आ जाता है तो आपके पास ज़्यादा समय नहीं बचेगा। तो आपको इस तरीके से इन यूनिट्स को अच्छे तरीके से तैयार करना है। एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पे हम लोगों को एक फिक्स सिलेबस यहाँ पे दिया गया है कि आपको ये चीज़ें पढ़नी है, इन चीज़ों में से पेपर आएगा। I hope ये वीडियो आपको इफेक्टिव लगी हो। अगर आपको KVS PRT में किसी और सब्जेक्ट की भी एक स्पेसिफिक वीडियो चाहिए कि आपको कौन सी चीज़ कहाँ से तैयार करनी है, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं उसके रिगार्डिंग भी आप लोगों की वीडियो लेके आऊँगी। इसके अलावा आप लोगों को ये जो यूनिट में हमें चीज़ें दे रखी हैं, इसके साथ साथ हमें कुछ थियोरीज भी यहाँ पे प्रिपेयर करनी है। उसकी एक अलग लिस्ट मैं आप लोगों की टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दूंगी, जिसमें से आप जैसे कि जानते हैं जीन पियाजे की थियोरी से हमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वाइगॉट्स्की की थ्योरी से हमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोलबर्ग की थ्योरी से हमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको ये लर्निंग थ्योरी हो गई, साथ में कोग्निटिव थ्योरीज हो गई, ये थ्योरीज आपको प्रिपेयर करनी है जो कि आपके एग्जाम में आपको मदद करेंगी। और अगर आप 2018 का पेपर देखते हैं तो 2018 के पेपर में हम लोगों को जीन पियाजे की थ्योरी के जो स्टेजेस हैं उनके कैरेक्टरिस्टिक्स को मैच the following यहाँ पे पूछा गया था। तो देखिए आपको इन चीज़ों को तो तैयार करना है, साथ में इन थ्योरीज को जो हमें ctet की परीक्षा में पूछी जाती है, और साथ ही साथ जो हमारी इंटेलिजेंस की थ्योरी हो गई, जो हमारी लर्निंग की थ्योरी, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको इंटेलिजेंस की थ्योरी करनी है, यहाँ पे आपको लर्निंग की थ्योरी करनी है, यहाँ पे आपको कोग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी करनी है, और यहाँ पे आपको बिहेवियर की कुछ थ्योरी करनी है, जो कि मैं आप लोगों के साथ टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दूंगी। इन थ्योरीज को अलग से आप एक बार वन बाय वन एक जगह पे आप नोट डाउन कर लीजिए, जिसको आप रिवाइज करेंगे तो आपका यहाँ से एक या दो मार्क्स यहाँ पे पक्का हो जाएगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो।